अभेलो दोस्तों स्वागत आपका पोष्गिरस Ск Ohedi distribution के इस सेचंड नमर के वीडियो में जो पहला वीडियो बनाये था अपने देखा ता कि किस तरह से distribution होता है समас charn Congrats क्या होते हैं बरकार नोट ट्रे जैसे कमझे रेटिंग टेविल का ये ग्षाइब और वर नोट के अंदर रहेगा तो यह अपने चैल में समझा है यदि आपने वीडियो नहीं देख है तो यहां पर e lah यह आय ऑई इकषा लिंक के दिख रहा है। यहां पर मैंने अपना लिंक उस वीडियो का लिंक डाला है यहां से आप वो वीडियो देख सकते हैं अभी अपने continue समझेंगे जो अपने example है rating movie and movie cost अपन उसका pg admin ओपर करेंगे and अपन create करके देखेंगे कि किस तरह से काम करता है तो यहां पर मैं simple समझाता हूँ एक बार आपका revision भी हो जाएगा कि जब भी आप create करते हैं distribution table एक मेरा normal table था यहां पर मैं rating की बात करता हूँ and उसका जो id मैंने decide किया था वो क्या था मेरा movie id था तो इसको यदि मुझे distribution table में convert करना है तो उसके लिए अपना command होता है select create underscore distributed underscore table इसके बाद मेरा table का name रहेगा यहां पर देखी मैंने rating डाला है लेकिन यहां पर actually मैं मेरा क्या आना चाहिए जो schema name है वो भी आना चाहिए यहां पर भी schema name यहां पर भी मेरा schema name dot मेरा table का name and यहां पर मेरा column आना चाहिए तो जैसे यह आपर create करेंगे तो यह table में है यदि मेरे पास huge record है तो create distribution करने में वो time लेगा क्योंकि जो मेरे coordination note पर जितना data था वो इसको अलग-अलग बरकर note पर वो divide करेगा तो वो थोड़ा time लेगा ठीक है तो आपका data इस तरह से बरकर note के अंदर store हो जाएगा chunk में तो यह तो command होगी मेरे create distribution यदि आपको लगता है किसी कारण से कि वो distribution आपका काम नहीं करता है उसको हटाना है तो simple command है उसका है आपका undistributed table इस तरह का command रहता है और उसके बाद table name table name हमेशा schema name के साथ आएगा तो इससे कहोगा आपका undistributed हो जाएगा यदि फिल से create करना है तो same command रहेगा आप column को change कर सकते हैं यदि आपने देखा होगा पिसले example में आपने देखा और आभी आगे भी देखेंगे यदि आपने एक table को यहां पर distributed table कर दिया है एक particular movie ID पर यदि आपने इसको नहीं किया है इसको कर दिया है यदि आप join करेंगे इस तरह से तो आपका यह join नहीं चलेगा यहां पर मैंने movie ID है यहां पर rating ID पर distributed कर रहा हूं तो मेरे इसके साथ यह join नहीं चलेगा क्योंकि इसका data हो सकता है यहां पर है दूसरा यहां पर है तो अपने इसका create करके एक example लेते हैं open करते हैं देखते ह यह क्योंकि मैं अपना जो वीडियो है विंडो मसीन पर बना रहा हूं मेरी local मसीन पर तो मेरे पास cloud नहीं है तो मेरा जो साइट जो extension होता है उसकी वजह से आपका distribution होता है उस पर रहता है तो यह मैंने इंस्टाल नहीं किया है तो मैं कमांड चलाऊंगा तो सकता है मेरे कम distribution यूज करने रहते हैं तो यह उसका extension है चलिए PG admin open करते हैं और वहां पर detail में समझते हैं चलिए यहां पर मैंने PG admin open कर लिया है यहां पर लेफ्ट साइड में देखेंगे तो मेरे पार database है यहां पर देखी Postgres है एंड यहां पर मेरा डारेक्ट स्कीमा आ रहा है तो यदी आ यहां नहीं है मैंने extension यहां पर इंस्टॉल नहीं किया है तो अभी सिर्फ क्या करेंगे अपन इनको क्योरी समझेंगे जो जो एरर आएंगे या जो भी क्योरी रहेगी मैं लिखते जाओंगा लेकिन execute नहीं कर पाऊंगा आप जब आपके पास रहेगा तो आप अपने system पर इसको execute कर सकते हैं क्योंकि आपके पास आप क्लाउड पर रहेंगे तो क्लाउड पर जनरली आप जब भी postgres admin इंस्टॉल करते हैं साइटस extension जो है उसको install करते हैं तो अपना के requirement है अपने पास तीन टेबिल है एक तो कौन सा है मेरे पास मूबी है जहां पर अपने पास मूबी का detail है यहां पर जैसे देखिए मेरा मूबी आईडी है 123 टाइटल है एंड मूबी टाइप है अभी मेरे पास यह रहा हूं क्योंकि सारा का सारा डेटा मेरा कोडिनेशन नोड मतलब जो मेन नोड है उसी के ऊपर है distributed नहीं है तो मैं इसको stop कर देता हूं इसी प्रकाल से मेरा जो मूबी कास्ट है मैंने कुछ डेटा यहां पर डाल कर रखा है कि जो मूबी है उसमें कौन कौन जैसे मैंने म मूबी आइडी दिया है पर डमी डाल दिया है सार के लिख दिया है कार्तिक लिखा है मतलब जो मूबी है उनकी कॉस्ट है तो अभी मुझे समझ में आ रहा है कि हर जगे तीनों टेबिलों में में मिर पास मूबी आइडी है तो डिस्टिविशन क्रिएट करूँगा मैं किस के ऊपर करूंगा यह मूबी आइडी के उपर तो अभी क्या है अपने पर बरकर नोट पर कोज भी डेटा नहीं है सारा जो डेटा है मैं बोल रहा हूं कि यहां पर मेरा हंड़ेट के हैं फारेगन यहां पर 10 million है तो सारा जो मेरा है यह सारा क्वाडिनेटर नोट पर डिस्टिबीटेट करना है डिस्टिबीटेट मैं बोल रहा हूं कि थाउजन एक जगर आएगा थाउजन इस तरह का मोबी आइडीवाइज जो भी मेरा हैस्की या जो इंडेक्स रहेगा उस वेसेज़ पर वो करेगा ठीक है अब यह हैपन करते हैं कि डिस्टिबीशन तो क पहला नंबर की कौन सा टेबिल है जिसको आप डिस्टिबीटेट कर रहा है तो अपन ने हाँ पर देखा है सबसे पहले अपन कर रहा है रेटिंग को यहां पर इसकी मानेम डेमो अंडेसको टैस डॉट मेरा रेटिंग एंड मैंने कॉलम डिसाइड किया था मोबी आईडी क कि लिए मैं वह ए जए बी आईटी का इसका सलेक्ट ही करके सेको रन कर दोगा तो यह भी मेरा सम डिस्टिबुएट हो जाइएगा एंड इसके ऊपर मैं रहं करूंगा टो मेरे तीनों यदि मेरे डिस्टिबीटेड हो गया उनूहरा से करेगा जो अपने ન कर दिया है तो टांफर हो गया है तो अब भी जब मैं करूंगा तो वह उस नोट के हिसाब से वह सब्सक्राइब यहां पर देखिए अपका टेविल करने फारेगिंपल में मूवी की बात कर रहा हूं तो यहां पर क्या हो जाएगा मेरा demo underscore test dot movies तो यहां पर क्या अपना demo test dot movies एंड इसको open run करेंगे तो यह क्या हो जाएगा मेरा undistributed हो जाएगा तो यह सब को run करना है तो सब के लिए आप अपना table name डालते जाएए यह क्या हो जाएगा undistributed हो जाएगा यदि आपको देखना है कि आपका कौन कौन से टेबल distributed है तो उसके लिए command होता है citus table तो क्या command रहा है आपका select star from citus underscore table bear table name अब यहाँ पर convert कर सकते है bear care अपन क्योंकि यह single code में डाल रहा है तो सब से पहले मैं देख रहा हूं कि movie number movie name and second number का rating तो इन दोनों को मैं select के भी करूंगा तो मेरा result में दिखाएगा कि मेरा यह दोनों टेविल distributed है and उनका distribution की कौन सा है तो यह movie id distribution की के against वो दिखाएगा तो इस तरह से आप जितने भी table है आप डाल के देख सकते कि कौन कौन से table आपके distributed है कौन से distributed नहीं है अभी देखिए अपने example में अपने क्या किया है कि यह वाला जो table है मेरा पास a distributed table है यह जो table है इसको मैंने अभी हटा दिया है यहां पर यह के मेरा क्या है non distributed table है and यह वाला मेरा distributed है यदि मैं इसके उपर select query लगाऊंगा join query तो यह नहीं चलेगा क्यूंकि यह distributed है यह non distributed है तो वो बोलेगा कि सारे आपके node एक coordinator node पर या आपके बरकर node उसके उपर exist नहीं है तो आपका एक क्योरी नहीं चलेगा यह तो एक condition रहेगी तो इस condition पर आपके पास error क्या रहेगा या तो यह error आएगा या दूसरा एक और condition हो सकती है कि मेरे पास यह movie id पर मैंने यहां distribution किया है इसका distribution है मेरे पास rating id पर बोल रहा हूं यह वाला जो distribution है वो मेरा rating id पर है and मैं select theory लिखता हूं यहां पर इसको हटा देते हैं इसको काट करके मैं उपर डाल देता हूं यहां पर मेरा क्या क्यारी रहेगा कि मेरा select star from मेरा man table मैं बोल रहा हूं कि मेरा movie है यहां पर left join यह सिर्प example के लिए मैं दे रहा हूं आपका condition different रहेगा यहां पर मेरा क्या आएगा rating है इसको मैं बोल देता हूं a and इसको बोलता हूं मैं b and मैं करता हूं on a dot equal to b dot and इसका मैं बोल रहा हूं कि rating id कि यहां पर एंड यहां पर मैं बोल रहा हूं कि मेरा movie id है तो जो distribution है यह वाला अलग है movie id and rating id मैं जब इसको run करूंगा तो वो मुझे error देगा किस तरह का error मिलेगा आपको इस तरह से मिलेगा कि complex join are only supported when all distributed table are co located and join in their distributed column तो अभी देखिए यह तो मेरा rating id पर है movie id मतलब different note पर है different distribution पर है working note पर तो इसकी बज़े से आपको error देखेगा तो इस तरह कि जो problem रहते है जनरली आपका रहता है कि सारा data एक जगह नहीं रहेगा जैसे आप एक banking में काम कर रहे हैं तो हो सकता है आपका customer का अलग data रहे और आपका जो product है उसका अलग data रहे लेकिन आपको distribution के लिए common key नहीं मिलेगा तो उस condition पर आपन क्या करेंगे कि जो distribution है एक common table expression जो अपने समझा है CTE उसका use करेंगे join करने के लिए तो वो अपने example लेकर अभी समझते हैं बाकि आपको error आएगा एक error आएगा कि हो सकता है कि आपने इसको distributed नहीं है non distribution और दूसरा distributed हैट सब भी आपको error आएगा लेकिन यह जो valid condition है कि आपका distribution तो है लेकिन मेरा जो distribution की है वो different different है उसको यह आदि आपको join करना है तो उसके लिए common table expression होता है तो अपने लिखके देखते हैं किस तरह से आप वो join कर सकते हैं ठीक है तो उसके लिए अपने को क्या दिखना रहता है cte common table expression अपने इनको clear कर देते हैं अपने के पास बूबी के नेम है यहां पर कि यहां तक मैं किरियेट कर लेता हूं जो अपने समझा अभी तक distributed table देखा एक reference table भी होता है उसको अपन यह cte के बाद समझते हैं तो अपन समझ रहे हैं अभी cte tables है कैसे यदि मेरा जो distribution है वो different column पर रहे तो सबसे पहले आपको एक क्या करना पड़ेगा cte create करना पड़ेगा common table expression क्या होत अदर ले लेंगे तो एक साथ क्योंकि वह आप जॉइन कर पाएंगे क्योंकि सब कर देश्टिब्यूसन है वह सेम पर ही है या तो मोवी पर या रेटिंग पर तो उनका अपने एक तरह से grouping बना ले रहा है तो यहां पर मैं लिख लूँगा इसका table का name select star from मैं बोल रहा हू इसको मैं अलग से ऐसे और भी टेवल है मेरे पास यहां पर एक और दूसरा टेवल है तो मैं यहां पर एक और सीटी बना लूँगा कि मेरे पास एक सीटी कि एक्स वाइजएड है कि उसमेरी कौन सा फर्स्ट के साथ जॉइन करना है तो मैं select star from मेरा सीटी रेटिंग इसके साथ जॉइन कर लूँगा विस तरह सा मल्टीपल ले सकते लेकिन अभी मैं एक ही को ले रहा हूं तो मैंने इसको कर लिया है यह मेरे काई में आ गया सीटी में आ गया है सीटी क्या होता है एक टेम्परी टेबल होता है जो कि आपके लोकल इंवार्मेंट में जो आपको यहां पर काम कर रहा है वहां पर बनाएगा तो जितना भी आपका यह बारकर नोट से डेटा था वो सीटी में आ गया तो इसको आप डारेक्ट जॉइन कर इसको बोल देता हूं V and on अभी मैं क्या कर दूँगा इसका जो distributed मेरा काई पर रेटिंग पर था लेकिन मैं जोईन काई पर करना है movie id पर तो मैं बोल दूँगा एक movie id equal to v. movie id इस तरह से जो आप इसको रण करेंगे तो यह प्रापल चलेगा लाज्ट टाइम आप रण करेंगे क्योंकि आपका movie id पर नहीं है आपका distribution distribution आपका rating id पर है तो उससे में error देगा तो आप इस तरह से cte create करके इसको आप रण कर सकते हैं एक अधर option रहता है इसमें होता है reference table तो reference table का concept क्या होता है कि आप distributed कर रहे हैं आपके पास coordination node अलग-अलग small-small coordinator node है लेकि reference table अधि आप कभ यूज़ करते हैं या आपके पास एक small table है आप बोल रहे हैं कि मेरे पास जो rating table है उसमें मेरे पास 10 million record है एंड आपके पास एक table है जहां पर कि मैं बोल रहा हूं कि for example movie cast जहां पर कि मेरे पास only thousand record है एंड इसको मेरे को join करना है हमेशा rating के साथ तो मैं क्या करूंगा rating table जो रहे गा यह मेरा distributed table रहेगा लेकिन इस table को मैं कर दूंगा reference table बना दूंगा तो मैं जब भी join करता हूं reference table कि इस तरह से काम करता है कि हर जो distributed node रहेंगे बरकर node रहेंगे उनके ऊपर एक table available रहेगा मतलब आपके जैसे 100 बरकर node है तो 100 के 100 node पर आपको एक table मिल जाएगा क्योंकि आपके पास record small है thousand है तो आपको performance का उसना space का problem नहीं आएगा तो इससे क्या होगा इसको सीधा सीधा join मिल जाएगा उसी नोट पर तो अपने उसको कैसे create करते है reference table को उसका भी syntax M है select create underscore reference underscore table आपका table का name and आपका column का name तो यह क्या हो जाता है आपका reference table create हो जाएगा तो आप जैसे join अपने CTE से करने की वजाए आप डारेक्ट इस table को इससे कर लेंगे जबकि इसका मेरा distribution की अलग है जैसे यहां पर मैं बोल रहा हूं rating है एंड इसमें मेरा क्या है movie id है तो दोनों आप जोइन कर पाएंगे क्योंकि इसी note के अंदर मेरा यह record भी है यह repetitive होगा multiple note पर लेकिन आपके पास आपको इस्पेस का problem नहीं आ रहा है तो उस condition पर अपनी यह जो create reference table है उसको यूज करते हैं ठीक है तो यह तो एकदम simple था basic था क्योंकि मेरा पास situs extension नहीं था इसकी काड़ मेंने run करके नहीं दिखाया है लेकिन आप जितनी भी command में लिखी है यह मैं अपने description बाक में दे दूंगा तो आप अपने इन्वार्मेंट में वहाँ पर आप रन करके देख सकते हैं ठीक है चलिए मिलते है नेक्स वीडियो में यदि आपके पा जंद आया हो तो subscribe, share and like करना ना भूलें थैंक यू बाई